तो भाई आज मैं आप लोगों के लिए लेकर के आया हूँ एक बहुत ज़्यादा लेटेस्ट लीक जो कि Citroen C4 के मतलब बारे में होने वाला है। और ये जो कार है ना, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट थी इस कंपनी के लिए, क्योंकि सिट्रॉन की जो कार्स थी वो एक तो होती थी भाई सी थ्री और एक थी सी फाइव और इन दोनों का जो प्राइस डिफरेंस था ना, वो लगभग लगभग 25 से 30 लाख रुपए के आसपास का था, क्योंकि Citroen C3 जो थी वो लगभग 6-7 लाख रुपए शुरू हो जाती है और C5 वहीं पर 35 लाख रुपए से शुरू होने वाली कार थी। तो इन दोनों के बीच में एक कार बहुत ज़्यादा ज़रूरी थी, क्योंकि हर कोई ना 35 लाख की ले सकता है और ना 7 लाख की लेना चाहता है। तो इन्हीं सारी चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए कंपनी ने भाई C4 launch करने का फैसला किया और ये हमें दिखाई दे रहा है क्योंकि C4 कई जगह स्पॉटेड हुई है इंडिया में। बाकी अब हम बात करते हैं कार के डिज़ाइन की। तो जैसे ही आप इसके कार का फ्रंट डिज़ाइन देखते हैं तो फ्रंट में कार जो है काफ़ी ज़्यादा सही है, मतलब अच्छी लगती है, ऐसा नहीं है बेकार लगती है। ऐसा किसी भी कार में डिज़ाइन नहीं आता, केवल और केवल थोड़ा बहुत अगर आप थीम का कंपैरिजन करना चाहें तो Hyundai Venue या क्रीटा वगैरह से कर सकते हैं, क्योंकि उनमें भी जो एक डिज़ाइन पैटर्न है वो भी कुछ ऐसा ही है, बट सेम टू सेम नहीं है। फिर आप कहें कि भाई सेम नहीं है ऐसे बोल रहा है, लेकिन अगर आप ध्यान से देखेंगे तो कुछ कुछ वैसा ही लगता है, है ना। और दूसरी चीज़ जो कार की शेप है ना, वो भाई coupe cube coupe coupe shape की है। शुद्ध भाषा में इसका मतलब ये होता है कि जो एसयूवी होती है उसकी थोड़ी सी पीछे से बैक निकली हुई होती है, और जैसे मतलब अपने वो देखते हैं ना सिडान वगैरह थोड़ी सी पीछे डिक्की निकली हुई थी, ऐसे ही इसमें हल्का सा पीछे के लिए कर्व होता है जो कार को और ज़्यादा सेक्सी बना देता है और थोड़ा ऐसा लगता है कि ये बहुत ज़्यादा स्पोर्टी और लंबी कार है। तो इसका जो फ्रंट डिज़ाइन है वो देखने में तो आपको काफ़ी ज़्यादा सही लगता है, लेकिन अगर हम वहीं यूरोपियन कंट्रीज़ के सी फोर मॉडल के साथ कंपैरिजन करें तो आपको काफ़ी ज़्यादा डाउनग्रेड फील होगा यहाँ पर। तो वो चीज़ मेरे को अच्छी बिल्कुल भी नहीं लग रही कि भाई पैसे हम भी पूरे देते हैं जो आप लोग डिसाइड करते हैं, ऐसा नहीं है कुछ भी कम करते हैं, तो हमें माल भी अच्छा चाहिए, है ना। तो ऐसा आप देख सकते हैं इसका लुक, और सामने आप ग्रिल देख सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा सही लग रही है। कोई भी इसमें मतलब ऐसा कमी तो कोई भी नहीं है। सिट्रॉन काफ़ी अच्छी कार्स निकालता हुआ आ रहा है, आज से नहीं काफ़ी साल पहले से। और यहाँ पर आपको मतलब एलईडी डीआरएल मिल जाती हैं, कॉर्निंग लैंप मिल जाते हैं, फॉग इंडी मतलब जो फॉग लाइट्स होती हैं वो भी आपको यहाँ देखने के लिए मिल जाते हैं। काफ़ी अच्छे से इसका जो लोगो है वो ग्रिल के साथ सिंक किया गया है, काफ़ी ज़्यादा सही लग रहा है। ऐसा नहीं है बुरा लग रहा है ना, अगर आप उससे कंपैरिजन ना करें तो यहाँ का भी डिज़ाइन जो है वो काफ़ी ज़्यादा सही है, डिसेंट है। और अगर हम इसके साइड प्रोफाइल की बात करें तो कार जो है साइड से भी काफ़ी ज़्यादा सही है। कंप्लीट साइड पैडिंग आपको देखने के लिए मिलती है, डायमंड कट अलॉय व्हील आपको देखने के लिए मिलते हैं। और अगर मैं साइज़ की बात करूं तो मुझे ये आर सिक्सटीन जो है वो साइज़ यहाँ पर फील हो रहा है कि भाई ये आर सिक्सटीन आपको यहाँ देखने के लिए मिलेगा। और हो सकता है जो इसका टॉप मॉडल हो वहाँ पर आपको आर सेवनटीन भी देखने के लिए मिल जाए। इसके अलावा बैक प्रोफाइल जो है ना भाई, ये पूरी गेम चेंजिंग है।
मेरे को नहीं समझ में आ रहा है इन्होंने ये कैसा डिज़ाइन दिया है। वैसे तो काफ़ी ज़्यादा एडवांस है, बट इसकी जो शेप है ना वो काफ़ी ज़्यादा मतलब मतलब पुराने ज़माने की यहाँ फील होती है। लेकिन अगर ये सेटअप जैसे अगर आप जैसे इसकी शेप छोड़ करके अंदर का सेटअप देखेंगे ना तो ये काफ़ी ज़्यादा एडवांस है और बहुत ज़्यादा हाफ शी से मतलब हाफ सी शेप का यहाँ पर दिखाई दे रहा है। और इसके नीचे आप वाइट लाइट भी देख सकते हैं, जिसकी वजह से जब आप रिवर्स में पार्किंग करेंगे रात के टाइम पे, और ये जो लाइट है ना ये दोनों तरफ है, तो आपको काफ़ी अच्छा व्यू और विजिबिलिटी देखने वाली है। क्योंकि मोस्टली जो कार्स होती हैं उनमें एक तरफ दे देते हैं वो छोटा सा काम चलाओ, लेकिन यहाँ पर आपको दोनों साइड में देखने के लिए मिल रहा है। तो इसकी वजह से जब आप रिवर्स करेंगे रात के टाइम पर तो आपको काफ़ी अच्छी विजिबिलिटी देखने के लिए मिलेगी। और जो सिट्रॉन और सी फोर के जो छोटे छोटे लोगो हैं वो काफ़ी ज़्यादा सही हैं। बहुत ज़्यादा यहाँ पर कचरा नहीं किया गया कि बड़ा बड़ा लिख दिया गया हो, जैसे आजकल गाड़ियों में आता है बीच में बड़ा बड़ा नाम लिख देते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। ऊपर की साइड आपको क्या है वाइपर दिखाई देता है और ब्रेक लाइट भी आपको यहाँ ऊपर की तरफ दिखाई देती है, जो कि इसके विंग में आप पूरा विंग देख सकते हैं। काफ़ी अच्छा सा मतलब एक छोटा सा विंग यहाँ पर दिया गया है मिरर के ऊपर, जो कि और मतलब थोड़ा सा स्पोर्टी फील देता है कार के लिए, तो वो आप यहाँ देख सकते हैं। मतलब कोई भी ऐसा नहीं है कॉस्ट कटिंग करी गई हो, हर चीज़ का ध्यान रखा गया है। इंटीरियर आपको कुछ इस तरह का देखने के लिए मिलेगा, केवल इसमें जो है वो आपको फ्लोटिंग एलईडी नहीं देखने के लिए मिलेगी, जो कि आपको यहाँ ऊपर दिखाई दे रही है। और हो सकता है टॉप मॉडल में आपको ये प्रोवाइड कर दी जाए। तो आप एक कंप्लीट जो मतलब ब्लूप्रिंट है वो आप इस तरह का समझ सकते हैं कि आपको ऐसा ही इंटीरियर देखने के लिए मिलेगा। इसके अंदर आपको देखिए छः एयरबैग तो मिलेंगे ही मिलेंगे, साथ में आपको ट्रैक्शन कंट्रोल वगैरह भी देखने के लिए मिलेगा, क्रूज़ कंट्रोल और जो नॉर्मल सारे फंक्शंस होते हैं, फीचर्स होते हैं, वो सब तो देखिए बेसिक है। पर चौदह पंद्रह लाख रुपए से इसका जो है प्राइस शुरू हो जाएगा, तो उस रेंज में मतलब काफ़ी मतलब काफ़ी कुछ आपको देखने के लिए मिल जाएगा, सभी कुछ आपको मिल जाएगा, रिवर्स पार्किंग कैमरा वगैरह सारी चीज़ें। और सेफ्टी तो इस कार में आपको अच्छी देखने के लिए मिलेगी। बाकी ये वक्त बताएगा कि एनकैप रेटिंग यहाँ की इंडिया में क्या निकल करके आती है। तो फिर ठीक है, वीडियो में इतना ही था। बाकी वीडियो में अगर आपको और कोई जानकारी चाहिए हो तो आप कमेंट बॉक्स में हमसे पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। और अभी इसकी जो लॉन्च डेट है वो कंफर्म नहीं है कहीं से भी, तो उसके बारे में मैं कोई भी तुक्का नहीं मारने वाला हूँ, ठीक है। तो और जैसे ही कंफर्मेशन कहीं से मिलता है तो उसके लिए मैं एक या तो इसी में कमेंट कर दूंगा या आगे चल करके उसे पोस्ट कर दूंगा वीडियो के लिए। तो ठीक है, जय हिंद।